समता फैसला यह भारत के उच्चतम न्यायालय का एक युग प्रवर्तक फैसला है। घने जंगलों से घिरा आंध्र प्रदेश का उत्तरी तटीय क्षेत्र, जहां के आदिवासियों की जीविका कृषि एवं वन उत्पाद पर निर्भर है, के बीच समता ने शिक्षा, स्वास्थ्य, कानूनी जागरूकता तथा सामाजिक और आर्थिक शोषण के मुद्दों पर आदिवासियों को जोड़ना और जागृत करने का काम किया। आंध्र प्रदेश का यह अनुसूचित क्षेत्र भारत के संविधान की पाँचवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है, जहां के आदिवासियों को अपने अधिकारों की रक्षा का संवैधानिक अधिकार प्राप्त है। यहाँ आदिवासियों की भूमि का अन्य जाति को हस्तांतरण करना निषिद्ध है, परंतु कानून होने के बावजूद आंध्र प्रदेश में अन्य जातियों द्वारा भूमि का अतिक्रमण और अधिग्रहण रुका नहीं था। खनन कंपनियों को 1960 से आदिवासी तथा वन्य भूमि को पट्टे यानी कि लीज पर दिया गया। बोर्रा के आदिवासियों ने समता से स्वत्व अधिकार पत्र यानी कि टाइटल डीड के लिए सहायता की मांग की। शुरू में समता ने इसे भूमि हस्तांतरण का ही एक मामला समझा, परंतु जब सारे मामले को स्थानीय व जिला स्तरीय अधिकारियों के समक्ष रखा गया तो उन्होंने अपनी मजबूरी जाहिर की और मामले के हल के लिए सरकार के खिलाफ न्यायालय में जाने का सुझाव दिया। समता ने सर्वप्रथम मीडिया की मदद ली तथा तकनीकी विशेषज्ञों के माध्यम से खनन संबंधी जानकारी को प्राप्त किया ताकि आदिवासियों की कठिनाइयों को उजागर किया जा सके। मीडिया द्वारा अधिक से अधिक प्रसारित लेखों के बावजूद सरकार की बेरुखी ने समता को समस्या से जूझने के लिए कुछ अन्य उपायों को खोजने के लिए मजबूर किया। इस प्रकार समता ने पाया कि पट्टों का स्थानांतरण अनुसूचित क्षेत्र में भूमि संबंधी अध्यादेशों 1970 का एलटीआर कानून के विपरीत था तथा समता ने इन पट्टों के बारे में प्रश्न उठाया। समता ने कानूनी लड़ाई के रूप में सरकार से अनुसूचित क्षेत्रों में खनन लीज का निजी कंपनियों को देने के अधिकार को चुनौती दी, क्योंकि यह लीज आदिवासी भूमि को अन्य जाति के लोगों द्वारा हस्तांतरण करने का मामला था। उन्नीस सौ तिरानवे में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर की गई, जिसमें सरकार को एक व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत किया गया, जिसके अनुसार सरकार को अनुसूचित क्षेत्र में किसी अन्य जाति अथवा कंपनी को भूमि पट्टा देने का अधिकार नहीं है। इस पर पहली बार स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत न्यायालय द्वारा स्थगन आदेश दिया गया, जिसके फलस्वरूप बोर्रा पंचायत के आदिवासी लोगों ने अपनी भूमि पर खेती की। यहाँ इस बात को समझना अति आवश्यक है कि समता को किस प्रकार के राजनीतिक परिवेश में एक आदिवासी अधिकार संस्था के रूप में कार्य करना पड़ रहा था। आंध्र प्रदेश में एजेंसी क्षेत्र बहुत ही दंगाग्रस्त और संवेदनशील क्षेत्र है, क्योंकि यहाँ पर वामपंथी ताकतों जैसे पीपल्स वार ग्रुप की गतिविधियों का अधिकार है। पुलिस और इन संगठनों के बीच गोलीबारी और तनातनी का वातावरण सदा ही बना रहता है।
इस प्रकार के राजनीतिक वातावरण में समता के लिए आवश्यक हो गया था कि वह राज्य सरकार से संविधान के अनुकूल उचित कानूनी कार्रवाई की मांग करे। यद्यपि खनन संघर्ष के दौरान कई बार समता को असंवैधानिक व नाजायज तरीकों से सरकार एवं उग्रवादियों द्वारा उत्पीड़ित किया गया। कभी कभी समता के घरों व कार्यालयों पर छापे मारे गए। कार्यकर्ताओं को गलत तरीके से हिरासत में रखा गया। जब कभी कार्यकर्ता गांव में लोगों को संगठित करने जाते अथवा यह देखने कि न्यायालय द्वारा दिए गए आदेशों का पालन किया जा रहा है या नहीं, तो पुलिस द्वारा उनको कई प्रकार की शारीरिक और मानसिक यातनाएं दी गई। उन्नीस सौ पंचानवे में स्थगन आदेश को खारिज कर दिया गया और उच्च न्यायालय ने मुकदमे को रद्द कर दिया। अब समता को दिल्ली की ओर भागना पड़ा ताकि कानूनी लड़ाई के लिए उच्चतम न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया जाए। एक अनजान व्यक्ति के रूप में यह अत्यंत कष्टप्रद और अनूठा प्रयास था, जिसमें गांव की समस्या को उच्चतम न्यायालय में ले जाना था और कानूनी लड़ाई के लिए स्वयं को तैयार करना था। ऐसे में कुछ हितैषी और अन्य अधिकारी वर्ग तथा मित्रों ने हर प्रकार से आश्वस्त किया एवं उच्चतम न्यायालय में वकीलों और उचित कानूनी सलाह के लिए सहायता की। एक उच्च वकील द्वारा जो आदिवासियों की ओर से मुकदमा लड़ रहा था, एक विशेष याचना पत्र न्यायालय में दाखिल किया गया, जिसके बिना यह जंग जीतने की कल्पना ही नहीं कर सकते थे। जुलाई उन्नीस सौ संतानवे में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा एक युग प्रवर्तक फैसला सुनाया गया, जिसके अनुसार किसी भी प्रकार के खनन यानी कि लीज का दिया जाना भूमि हस्तांतरण अधिनियम के विरुद्ध घोषित किया गया। फलस्वरूप इसे रद्द करार दिया गया। समता फैसले के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। सरकार भी एक व्यक्ति है। माननीय न्यायालय ने व्यक्ति की व्याख्या करते हुए कहा कि सरकार भी एक व्यक्ति है और वह आदिवासी नहीं है। व्यक्ति मात्र एक प्राकृतिक अथवा वंशानुगत लिंग पुरुष स्वरूप में न मानकर एक बड़े व्यवहारिक स्वरूप में देखा जाए, जिसमें एक राज्य को जिसमें मंत्रिमंडलीय सरकार हो उसे भी व्यक्ति माना जाए। अतः शाब्दिक अर्थ में व्यक्ति के रूप में सरकार या न्यायिक व्यक्ति, निगम अध्यक्ष अथवा इसी प्रकार की अभिव्यक्ति वाले को शामिल समझेंगे। सरकारी भूमि, वन भूमि तथा आदिवासी भूमि जो कि अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आती है, उसे किसी अन्य जाति या कंपनी को लीज पर नहीं दिया जा सकता है। वह मामला जो बोर्रा पंचायत में वन संरक्षित क्षेत्र में भू व्यवस्था के न सुलझने से प्रारंभ हुआ था, उसके प्रति बेंच ने यह आदेश दिया कि राज्य सरकार को तुरंत इसका स्वत्व अधिकार पत्र यानी कि टाइटल डीड उन आदिवासियों को जिनके पास यह जमीन है दे दिया जाना चाहिए।
और यह भी स्पष्ट किया कि सरकार को उस जमीन पर जिस पर आदिवासी का अधिकार है, खनन लीज देने का अधिकार नहीं है। सरकार संविधान की पांचवीं अनुसूची क्षेत्र में पड़ने वाली भूमि को खनन के लिए पट्टे पर नहीं दे सकती, क्योंकि इससे पांचवीं अनुसूची धारा का अतिक्रमण होता है। खनन कार्य केवल राज्य मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन अथवा आदिवासी सहकारी समिति के द्वारा ही किया जा सकता है तथा इसके लिए भी वन संरक्षण कानून व पर्यावरण संरक्षण कानूनों को पूर्ण रूप से मानना होगा। न्यायालय ने ग्राम सभाओं को सामुदायिक संसाधनों को संभालने के योग्य करार दिया तथा आदिवासी लोगों को स्वयं के निर्णय के आधार पर अधिकार को बल दिया। न्यायालय ने अपना विचार प्रकट करते हुए कहा कि यदि आवश्यक हो तो आंध्र प्रदेश सरकार का मुख्य सचिव एक कमेटी का गठन कर सकता है, जिसमें वह स्वयं सचिव उद्योग, सचिव वन तथा सचिव सामाजिक न्याय सहित अन्य सूचनाओं को एकत्र कर ऐसा फैसला करें कि क्या उद्योग द्वारा खनन क्रियाओं का करना संभव व उचित होगा, और यह कमेटी ऐसा सोचती है तो वह इसे कैबिनेट सब कमेटी के समक्ष रख सकती है। ऐसे मामले में जहां इस प्रकार के कानून अन्य राज्यों में भी प्रचलित हैं और वह भी अनुसूचित क्षेत्रों में स्थित खनन कार्यों पर लीज को पूर्ण रूप से रोक नहीं लगाते, वहां इसी प्रकार की सचिव कमेटियां तथा राज्य कैबिनेट सब कमेटी का निर्माण कर फिर से निर्णय ले सकते हैं। परंतु लीज देने से पूर्व राज्य सरकार के लिए आवश्यक होगा कि वह एक सब कमेटी द्वारा केंद्रीय सरकार से अनुमति प्राप्त करें, जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री तथा अन्य केंद्रीय मंत्रियों द्वारा होनी चाहिए। न्यायालय ने यह भी महसूस किया कि ऐसा उचित होगा यदि मुख्यमंत्रियों तथा इससे जुड़े केंद्रीय मंत्रियों की एक बैठक बुलाई जाए, जिसमें संपूर्ण देश के लिए आदिवासी भूमि तथा खनिज संसाधन के दोहन पर एक स्थिर तथा योग्य नीति की व्यवस्था होनी चाहिए। फलस्वरूप न्यायालय ने राज्य सरकार को खनन कार्यों से जुड़े उद्योगों को बंद करने का आदेश दिया। न्यायालय ने ऐसा मत भी प्रकट किया कि अधिकारी यानी कि राज्य के लिए आवश्यक है कि वह आदिवासी वर्ग के सामाजिक, आर्थिक तथा शैक्षिक अधिकारों की रक्षा करे। जब राज्य अनुसूचित क्षेत्रों की भूमि को अन्य जातियों तथा उद्योगों को खनिज संसाधनों का दोहन करने के लिए लीज पर दे देता है तो इसके साथ ही उपरोक्त संवैधानिक तथा कानूनी बाध्यताओं को भी उन्हें सौंप देता है, जो इन प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करने का कार्य हाथ में लेते हैं। न्यायालय ने आज्ञा दी कि कुल शुद्ध लाभ का 20 प्रतिशत एक अस्थायी कोष औद्योगिक या व्यावसायिक कार्यकलापों के रूप में अलग से रख लेना चाहिए, जिसे वह जल संसाधनों के रखरखाव, विद्यालयों, अस्पतालों, सफाई कार्यों तथा परिवहन व सड़क निर्माण इत्यादि में इस्तेमाल कर सके। इस 20 प्रतिशत विभाजन में दोबारा जंगल लगाना तथा पर्यावरण संरक्षण का खर्च शामिल नहीं होगा।
यह कानूनी जीत आदिवासियों के लोकतांत्रिक क्षेत्र व उसके अधिकारों के प्रति महान पुनर्विश्वास का प्रतीक था। आंध्र प्रदेश में अनुसूचित क्षेत्रों में की जाने वाली खनन प्रक्रियाएं एकदम से बंद कर दी गई और कंपनियों को अपना कार्य बंद करने के आदेश दिए गए। आदिवासी फिर से अपनी जमीन पर लौट आए तथा खेती कार्य करने लगे। इस आदेश के बाद अब वे अपनी जिंदगी पूर्ण प्रतिष्ठा के साथ जी रहे हैं। जो भी हो, उच्चतम न्यायालय द्वारा दिया गया यह फैसला अंतिम फैसला नहीं है और न ही यह न्याय के प्रति संघर्ष का अंत है। इस फैसले ने सरकार व विभिन्न राजनीतिक दलों में बेचैनी का वातावरण तथा शत्रुता की अग्नि प्रज्वलित की। अदालत के फैसले के तुरंत बाद वामपंथियों की ओर से समता को एक राजनीतिक झटका दिया गया तथा यह भ्रम भी फैलाया गया कि समता लोगों को राज्य के खिलाफ भड़का रहा है। इन जैसे कई कारणों से समता को आदिवासी क्षेत्रों से भागना पड़ा तथा अपने सामाजिक कार्यों को बीच में ही छोड़ना पड़ा, जिसमें खनन के विरुद्ध अभियान भी शामिल है। राज्य और केंद्र सरकार की ओर से फैसले में संशोधन करने की अपील उच्चतम न्यायालय में की गई तथा निजी कंपनियों को लीज देने के अधिकार को फिर से देने का अनुरोध भी किया गया। यह खुशी की बात है कि पिछले वर्षों में इस प्रकार के अनुरोधों को उच्चतम न्यायालय ने न सिर्फ ठुकरा दिया, बल्कि इन्हें केवल आंध्र प्रदेश में ही नहीं बल्कि अन्य दस राज्यों में भी जहां अनुसूचित क्षेत्र हैं, वस्तुस्थिति को बनाए रखने का आदेश भी दिया। समता फैसले के बाद हुई कुछ घटनाएं। 6 मार्च 2000 उच्चतम न्यायालय ने राज्य व केंद्र सरकार द्वारा समता फैसले के विरुद्ध की गई अर्जी को नामंजूर कर दिया, जिसमें उन्होंने इसमें संशोधन की मांग की थी। मई 2000 आंध्र प्रदेश सरकार ने आदिवासी सलाहकार समिति को भूमि हस्तांतरण अध्यादेश में संशोधन की मांग की। 10 जुलाई 2000 भारत सरकार के खनन मंत्रालय ने एक गुप्त प्रारूप निर्देश सोलह अड़तालीस संतानवे सचिव समिति को भेजा, जिसमें पांचवीं अनुसूची में संशोधन की मांग की गई थी ताकि समता फैसले की अवहेलना कर आदिवासी भूमि को लीज पर दिया जा सके। अगस्त 2000 लोकप्रिय धरनों तथा विरोध के कारण आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने प्रस्तावित संशोधन को वापस लेने की घोषणा की। सितंबर 21, 2000 मनोज मित्र द्वारा इंडियन एक्सप्रेस के संपादकीय पृष्ठ के एक लेख में खान मंत्रालय द्वारा दिए गए गुप्त प्रारूप विस्थापन कोई विषय नहीं का भंडाफोड़ किया। 24 सितंबर 2000 पुनः बड़े स्तर पर विरोध के कारण विशाखापत्तनम जिले के आदिवासी क्षेत्र में आने वाले बॉक्साइट खनन के बारे में मुख्यमंत्री ने कहा कि अनुसूचित क्षेत्र में संभावित परियोजना को स्थगित किया गया है। 20 सितंबर 2000 प्राकृतिक संसाधनों पर लोगों का नियंत्रण के झंडे के अंतर्गत आदिवासियों के अधिकारों की सुरक्षा के आंदोलन को प्रारंभ होते देख एक कार्यकारी चौकसी का गुप्त संदेश सब स्थानों पर प्रसारित किया गया। दिसंबर 2000 भारतीय सामाजिक संस्थान में भूमि अधिग्रहण कानून पर पांचवीं अनुसूची धारा के अंतर्गत विस्थापन तथा विस्थापित योजना पर एक राष्ट्रीय परामर्श किया गया, जिसमें विभिन्न राजनीतिक दलों ने अपने प्रतिनिधि भेजे। जनवरी 2001 राष्ट्रीय तथा स्थानीय मीडिया में इसका अधिक से अधिक प्रचलन किया गया। बहुत से लोगों और वर्षों से पक्ष में जुड़े मंत्रीगण तथा प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति को इसके बारे में लिखा गया। 26 जनवरी 2001 भारत के महामहिम राष्ट्रपति ने अपना गणतंत्र दिवस भाषण में साफ शब्दों में संविधान की पांचवीं अनुसूची में परिवर्तन करने वालों के विरुद्ध कहा कि आने वाली पीढ़ियों को यह कहने का मौका नहीं मिलना चाहिए कि भारत का गणतंत्र हरी भरी पृथ्वी तथा भोले भाले आदिवासियों को नष्ट कर बनाया गया है। 15 मार्च 2001 आदिवासियों की भूमि को निजी कंपनियों को लीज करने के विवादित मामले में केंद्रीय सरकार को भी खींचा गया और अंत में मार्च 15 को प्रधानमंत्री ने राज्यसभा में अर्जुन सिंह के द्वारा पूछे गए प्रश्न के उत्तर में कहा कि समता फैसले के फलस्वरूप संविधान की पांचवीं अनुसूची में संशोधन के प्रति सरकार के पास कोई विचार नहीं है। 11 मई 2001 अरुण शौरी निवेश मंत्री ने कथन में कहा कि हम समता फैसले का फिर से निरीक्षण करना चाहते हैं। इस प्रकार 11 मई 2001 को हिंदू में एक लेख छपा, जिसमें कहा गया कि सरकार की क्रियाओं से स्पष्ट हो गया है कि संविधान की पांचवीं अनुसूची पर खतरा है और ऊपर घटित घटनाएं व व्यवस्था यही संकेत देते हैं। समता जजमेंट पांचवीं अनुसूची की एक व्याख्या है। हमें अपने संविधान एवं संघर्ष को सुरक्षित संजोए रखने की जरूरत है। जोहार।